नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली Srilanka के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट द्वारा China को धमकी दे दी गई है, जहां पर China को यह कहा गया है कि अगर China अपने लोन को रिस्ट्रक्चर नहीं करता है तो हम लोग China go home campaign चलाएंगे, यानी कि China को Srilanka से भगाएंगे। अब ये क्यों हुआ, ये किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ, उसे मैं shubhendra chauhan आप लोगों के साथ में इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में ऐसा असिस्टेंट टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरी क्लास की पीपीटी पीडीएफ आपको हमें मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास में द्वारा pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है, आप यहाँ पर ही मेरे साथ में जुड़ सकते हो। तो देखो दोस्तों, रिसेंटली तमिल लेजिस्लेटर है Srilanka के अंदर, नाम है शानक्यन rasamanickam, जिनके द्वारा China को क्लियरली ये धमकी दी गई है कि हम लोग चलाएंगे China go home campaign. पर यह बात यहां पर कैसे आई, इस लेवल तक कैसे पहुंची, थोड़ा सा उसे समझते हैं। देखो दोस्तों, आप सबको पता है कि Srilanka के अंदर economic crisis चल रहा है, जहां पर Srilanka के पास में फॉरेक्स रिजर्व जो है वो लगभग खत्म हो चुके हैं, जिसके कारण से Srilanka की आवाम जो है वो पहले से बहुत ज्यादा परेशान है। अब Srilanka को अगर इस economic crisis से उतरना है तो उसे चाहिए एक बड़ा लोन, जो लोन दे सकता है आईएमएफ जैसा बड़ी संस्था। जिस तरीके से 1991 के अंदर भारत को लोन दिया गया था आईएमएफ द्वारा कुछ कंडीशन के साथ में, उसी तरीके से आईएमएफ के द्वारा Srilanka के ऊपर भी इस बार कुछ कंडीशन लगाई गई है। और Srilanka को यह कहा गया है कि आप लोगों को जिन भी देशों ने लोन दिया अगर वो फाइनेंशियल अश्योरेंस दे दें तो हम लोग आपको लोन दे देंगे। एक कंडीशन ये भी है, मतलब कि Srilanka को जिन भी देशों ने लोन दिया, जिसके अंदर आपको China, India, जापान बड़े लोन दायक के रूप में दिखाई देंगे, इनसे अगर अश्योरेंस मिल जाता है Srilanka को तो Srilanka जो है उसे लोन मिल जाएगा आईएमएफ से। India और जापान ने अपना अश्योरेंस दे दिया है। With the help of India ने सितंबर के अंदर ही Srilanka के लोन को रिस्ट्रक्चर कर दिया था, जिसके जरिए भारत ने अपना अश्योरेंस दिखा दिया था। China ने अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं किया, जिसकी वजह से Srilanka के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ये कहते हैं कि China अगर सच में Srilanka के लोगों के साथ खड़ा है तो या तो अपने डेब्ट को रिस्ट्रक्चर करे या फिर जो लोन उसने दिया है उसे राइट ऑफ कर दे, यानी कि उस लोन को माफ कर दे। और ये करके China Srilanka के लोगों के अंदर अपना अश्योरेंस दिखाए ताकि आईएमएफ के नेगोशिएशन जो है वो आगे बढ़ सके। जिसके जवाब में Srilanka के अंदर चाइनीज एम्बेसी ये कहती है कि सॉरी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, शानक्यन rasamanickam को यहां पर संबोधित किया गया, your understanding is incorrect और इनकम्प्लीट, आपकी अंडरस्टैंडिंग इनकरेक्ट है और इनकम्प्लीट है। Srilanka के साथ में China हमेशा खड़ा है, कोविड नाइनटीन में हम लोग खड़े थे, लाइवलीहुड रिलीफ के दौरान में हम लोग खड़े थे, इवन आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है हम लोगों ने वहां पर भी पैसे दिए थे कोविड नाइनटीन के दौरान में।
इवन फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर भी हम लोग पहले हैं जो आपके साथ में खड़े थे, पर यहां पर लोन को रिस्ट्रक्चर या लोन को राइट ऑफ करने की बात चाइनीज एम्बेसी द्वारा नहीं की गई। जिसके बाद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट Srilanka की पार्लियामेंट के अंदर जाके क्लियरली कहते हैं कि मैं Srilanka की तरफ से कह रहा था, मैं Srilanka के लोगों की तरफ से कह रहा था, और Srilanka के लोगों के पास में अपनी एक सॉवरेनिटी है, तो मैं उसी सॉवरेनिटी को एक्सरसाइज कर रहा था जब मैं China को कह रहा था कि अपने लोन को रिस्ट्रक्चर कर दो, अपने लोन को राइट ऑफ कर दो। पर जब मैंने ये बात कही तो उसके बाद में चाइनीज एम्बेसी बार बार मेरे को टैग कर रही है ट्विटर के ऊपर, जो कि अपने आप में एक सीरियस कंसर्न है हमारी Srilanka कंट्री की सॉवरेनिटी के खिलाफ। China और उसकी एम्बेसी अगर श्रीलंकन लोगों के साथ में नहीं है और श्रीलंकन लोगों के इंटरेस्ट के अंदर काम नहीं कर सकती, तो हम लोग चलाएंगे China go home campaign. अब सवाल उठता है ये China go home campaign क्या है? Srilanka के अंदर ऐसा ही एक कैंपेन कुछ महीनों पहले शुरू हुआ था। Srilanka के अंदर जब economic crisis शुरू हुआ था तो उस समय पे हम लोगों को देखने को मिला था कि उस समय पे सरकार थी गोतबया राजपक्षे की, और गोतबया राजपक्षे जब पावर में आए थे तो उस दौरान में उन्होंने Srilanka को बहुत बड़े-बड़े सपने दिखाए थे कि जो सिविल वॉर हुआ है उसके बाद में Srilanka को डेवलप करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, सारी लंबी लंबी बातें जो है वो की गई। पर गोतबया राजपक्षे के इस कार्यकाल के दौरान में Srilanka के अंदर कुछ बड़ी घटनाएं घटी। 2019 के अंदर Srilanka के अंदर ईस्टर अटैक हुआ, यानी कि एक आतंकवादी अटैक Srilanka के अंदर हुआ, जिसके बाद में Srilanka जो पूरी तरीके से टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है, उसका टूरिज्म जो है वो रुक गया। उसके बाद में फॉरेक्स रिजर्व लगातार डिप्लीट हुए। उसके बाद में कुछ ऐसे डिसीजन लिए गए जैसे फर्टिलाइजर्स का इंपोर्ट बंद कर दिया गया, ऑर्गेनिक फार्मिंग का ही प्रयोग करने की बात की गई, भारी मात्रा में लोन लिए गए, इंपोर्ट बहुत तेजी से किए गए, जिसके कारण से Srilanka economic crisis में आ गया। economic crisis इतना बड़ा था कि स्कूल कॉलेजेस को बंद करना पड़ा। economic crisis इतना बड़ा था कि लोग जो है वो तेल के दुकानों के बाहर, पेट्रोल की पेट्रोल पंप के बाहर लंबी लंबी लाइनें लगा के खड़े थे एक टैंकर ले लेके, क्योंकि ऑयल के इंपोर्ट करने के पैसे नहीं थे, पेपर के लिए पैसे नहीं थे, पेपर के इंपोर्ट के लिए पैसे नहीं थे, इस कारण से एग्जाम को बंद करना पड़ा, न्यूज़पेपर को बंद करना पड़ा, ऐसी हालत आ गई। जिसके बाद Srilanka के अंदर एक बड़ा प्रोटेस्ट छिड़ा। यह बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था गल्ले फेस ग्रीन के अंदर, जहां पर पूरी तरीके से ब्लेम डाला गया गोतबया राजपक्षे की सरकार के खिलाफ। हालांकि केवल गोतबया राजपक्षे की सरकार इन सारी चीजों के अंदर जिम्मेदार नहीं थी, कोविड नाइनटीन, रशिया यूक्रेन वॉर भी बड़े पैमाने में इस चीज के अंदर जिम्मेदार था, बट उसके बावजूद भी लोगों ने यहां पर गोतबया राजपक्षे के खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू किया और कहा गो होम गोटा, ठीक है, गो गोटा गमा, गो गोटा होम, यानी कि गोतबया राजपक्षे के खिलाफ गो होम कैंपेन चलाया गया। ठीक उसी तरीके से कि अभी कहा जा रहा है कि China go home campaign जो है वो हम लोग चलाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें जो है वो हम लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है।
अब देखो china कोई ऐसा छोटा मोटा देश नहीं है और Srilanka के काफी इंटरेस्ट china के अंदर है, ठीक है, तो इसके चांसेस कम है कि ये कैंपेन बहुत बड़े पैमाने पे होगा, पर हो भी सकता है, ठीक है। अब देखो china जो है, क्योंकि ऑलरेडी Srilanka को मदद चाहिए china से, क्योंकि china जो है वो एक इंपॉर्टेंट देश है उनके लिए और सबसे बड़ा क्रेडिटर है। china ने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो Srilanka के अंदर डेवलप किए हुए हैं, जैसे एक किडनी के लिए हॉस्पिटल बनाया हुआ है। Srilanka के अंदर जो कोलंबो पोर्ट सिटी है उसे पूरा तरीके से china ही डेवलप कर रहा है। इस कारण से china जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है Srilanka के लिए, इसलिए Srilanka जो है वो यहाँ पर इस प्रोटेस्ट को होने नहीं देना चाहे, ठीक है, क्योंकि इन फ्यूचर भी china की मदद की आवश्यकता Srilanka को लगेगी, ठीक है। इवन china खुद भी नहीं चाहेगा कि Srilanka के अंदर ऐसे प्रोटेस्ट हो, क्योंकि china के भी खुद के बहुत सारे इंटरेस्ट जो है वो Srilanka के अंदर हैं। क्योंकि Srilanka के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको china दिखाई दे रहा है, ये पैसिफिक ओशन है, ये इंडियन ओशन है। इंडो पैसिफिक ओशन के अंदर china की कॉन्फ्लिक्ट अमेरिका, india जैसे कई सारे देशों से है। ऐसी कंडीशन में china जो है वो अपनी प्रेजेंस इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर बना रहा है। पैसिफिक रीजन के अंदर तो उसकी पूरी बॉर्डर शेयर होती है, पर china की कोई भी बॉर्डर इंडियन ओशन के अंदर शेयर नहीं होती। इस कारण से china जो है वो इंडियन ओशन के अंदर अपनी प्रेजेंस बनाता है, जिबूती के अंदर नेवल बेस बना के, Srilanka के अंदर हम्बनटोटा पोर्ट बना के। तो china की इंडियन ओशन के अंदर प्रेजेंस के लिए Srilanka जरूरी है। china को इसलिए भी Srilanka जरूरी है क्योंकि china का जो हम्बनटोटा पोर्ट है Srilanka के अंदर वो निन्यानवे साल के लिए china ने लीज पे लिया हुआ है। china के लिए इसलिए भी Srilanka जरूरी है क्योंकि Srilanka के अंदर जो हम्बनटोटा पोर्ट है वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का भाग है, इसलिए china के लिए Srilanka इंपॉर्टेंट है। तो china भी नहीं चाहेगा कि इस तरीके की चीजें हों। इवन Srilanka के अंदर कभी भी अभी तक एंटी china चीजें जो है वो बहुत कम देखने को मिली है, मिनिमम देखने को मिली है। जैसे मालदीव्स अगर आप देखोगे तो मालदीव्स भी भारत का एक पड़ोसी देश है जहां पर दो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी है। एक पॉलिटिकल पार्टी india के क्लोज रहती है, एक पॉलिटिकल पार्टी china के क्लोज रहती है। जब china की पॉलिटिकल पार्टी आती है तो वो china के फेवर में काम करती है, जब india की पॉलिटिकल पार्टी आती है तो वो india के फेवर में काम करती है। Srilanka के अंदर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है, कोई भी आए पावर है, वो china के साथ में क्लोज और कॉर्डियल रिलेशन जो है वो बना के रखता ही है, ठीक है। तो इस कारण से ये प्रोटेस्ट बहुत बड़े पैमाने पे हो पाना मुश्किल है, पर यहाँ पर अभी धमकियां तो दी गई है, ठीक है। china खुद भी नहीं चाहेगा कि ये प्रोटेस्ट हो। वहीं अगर ये प्रोटेस्ट होता है तो इसकी वजह से india के क्या बेनिफिट है, india के क्या इंटरेस्ट है, उसे देख लेते हैं। तो देखो china की प्रेजेंस इंडियन ओशन के अंदर Srilanka की वजह से बढ़ रही है। india के china के साथ में डिस्प्यूट है ऊपर नॉर्दर्न बॉर्डर पे। अब अगर china की प्रेजेंस इंडियन ओशन के अंदर बढ़ती जाती है तो उसकी वजह से india को खतरा जो है वो महसूस होगा।
पहली चीज। दूसरा कि Srilanka India का नेबर है, India कभी नहीं चाहेगा कि Srilanka के अंदर China का इन्फ्लुएंस जो है वो बढ़े। अगर China के खिलाफ Srilanka के अंदर प्रोटेस्ट होते हैं तो ये India को बड़ा अच्छा लगेगा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के हमेशा भारत खिलाफ रहा। अगर Srilanka इस बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का भाग है और China के खिलाफ Srilanka के अंदर प्रोटेस्ट होते हैं और China को कहा जाता है कि आप बाहर जाओ, तो वो India के इंटरेस्ट के अंदर बहुत ही बेहतर होगा। ठीक है, इवन China के जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट अभी डेवलप हो रहा है, ठीक है, Srilanka के अंदर जो China के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डेवलप हो रहा है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि Srilanka के अंदर कोलंबो पोर्ट सिटी को डेवलप किया जा रहा है। ठीक है, Srilanka के अंदर China के और भी कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर हैं जो डेवलप हुए हैं, जैसे किडनी का हॉस्पिटल डेवलप हुआ है, वेस्ट पोर्ट डेवलप हुआ है, ये सब कुछ जो है वो Srilanka के अंदर China डेवलप कर रहा है। हम्बनटोटा पोर्ट भी China ने डेवलप किया हुआ है, जिसे अभी तक Srilanka लगातार इनॉग्रेट कर रहा था। वहीं China के इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट की वजह से India के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो रुक जाते थे। भारत ने जाफना के अंदर एक ऑडिटोरियम बनाया जिसे लंबे समय तक इनॉग्रेट नहीं किया गया था Srilanka की सरकार के द्वारा, क्योंकि Srilanka को एक अच्छा ऑप्शन दिखता है China. अगर China वाला ऑप्शन नहीं रहेगा तो India के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट इजीली इनॉग्रेट हो पाएंगे और ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो India को मिल पाएंगे Srilanka के अंदर। हालांकि India जो है वो Srilanka की काफी मदद भी कर रहा है इस फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर, जहां पर हम लोगों ने फोर बिलियन डॉलर का असिस्टेंस जो है वो पहले ही दे दिया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर कैसा लगा लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। साथ में साथ में साथ में अगर आपको लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो आप लोग एस आर सी टेन कमेंट कर सकते हो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।